नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। राजनीति में किस तरीके से धर्म का इस्तेमाल किया जाता है इसके बारे में तो हम सभी को पता है। 2019 के नवंबर के महीने में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के द्वारा एक फैसला सुनाया जाता है, जिस फैसला में यह तय हो जाता है कि Ayodhya में ram mandir बनेगा। ये फैसला क्या था और ये फैसला वो क्यों सुनाया गया था, मैं ये मान के चलता हूँ कि हम सभी भारतीयों को इसके बारे में पता है। तो क्योंकि Ayodhya में यह तय हो गया था कि वहां पे ram mandir बनेगा, तो इसलिए उस मंदिर को देखने के लिए श्रद्धालु काफी आते हैं। तो इसीलिए क्या होता है कि उसके आसपास के जो जगह होते हैं उसके जमीन का कीमत काफी बढ़ जाता है और उस जमीन को खरीदने के लिए जिस तरीके से होड़ लग जाता है, ये भी देखने में अपने आप में काफी दिलचस्प है कि किस तरीके से धर्म के नाम पे लूट खसोट किया जाता है। अभी रिसेंटली साल 2024 के Lok Sabha चुनाव खत्म हुए, जहां पे तकरीबन बढ़ चढ़कर पॉलिटिशियन अपने अपनी बातों को सामने रखें और बढ़ चढ़कर अपने ओपोनेंट्स के बारे में बुरा भला कहें। चुनाव खत्म हो गया, रिजल्ट आ गया, जिसको जितने सीट्स मिलने थे उसको मिल गए। लेकिन अगर आप इन सारी चीजों को बहुत ही ध्यान से देखेंगे तो जो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी है वो कौन है, तो मालूम पड़ेगा कि वो पॉलिटिशियंस है, चाहे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो। ये आज के डेट में Ayodhya का हाल है, जहां पे पहली बारिश में ही वहां के रोड टूट जाते हैं, जमीन में बड़े-बड़े गड्ढे हो जाते हैं। सवाल ये नहीं है कि Ayodhya में रोड टूट गए या वहां पे बड़े-बड़े गड्ढे हो गए, सवाल ये है कि इलेक्शन के आसपास जिस तरीके से माहौल को खराब किया जाता है और एक कॉमन सिविलियंस को ये बताया जाता है कि आप किस धर्म के हो, किस जाति के हो, और एक आम जनता उतना ही बेवकूफ होता है कि उन सारी बातों को सुनने के बाद वो भड़क जाता है और आपस में ही अपने रिश्ते को खराब कर देता है। The Indian Express में एक बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल छपा है आज, और इस आर्टिकल को छापने के पहले बहुत इन्वेस्टिगेशन किया गया है, जिसमें बहुत ये साफ-साफ बताया है कि जब ये मालूम पड़ गया था कि Ayodhya में ram mandir बनेगा तो उस मंदिर के प्रेमाइसेस के लगभग 15 से लेकर 20 किलोमीटर एरिया के जो जमीन थे उन सारे जमीन का जो खरीद फरोख्त है वो अचानक से बढ़ गया। और इसी बीच जब ये सरकार तय करते हैं कि रोड का चौड़ाकरण होगा तो उसमें क्या होता है कि वैसे लोगों को उस पूरे एरिया से भगा दिया जाता है जिनके पास जमीन के कागज नहीं थे। कहने का मतलब है कि भारत में अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सरकारी जमीन पे काफी सालों से रहते हुए आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये सरकार की भी जिम्मेदारी बनती है कि जिनके पास जमीन है उनको भी कॉम्पनसेशन दे, और जिनके पास जमीन नहीं है अगर वो किसी भी तरीके से उस एरिया में काफी सालों से रह रहे हैं और किसी भी तरीके से अपना गुजर बसर कर रहे हैं तो उनके बारे में भी देखा जाए। लेकिन इस पूरे प्रोसेस में बहुत ही अच्छे तरीके से जो लोग कमजोर हैं, दबे कुचले हैं, उनको अच्छे तरीके से इग्नोर किया गया। इसी बीच जो रसूखदार लोग हैं, चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के हो या इनफैक्ट हाई रैंकिंग जो Govt. Officials है, वो सारे लोग बढ़ चढ़कर मंदिर प्रेमाइसेस के आसपास के जमीन को खरीदा गया है। चाहे बात किया जाए अरुणाचल प्रदेश के डिप्टी चीफ मिनिस्टर के बारे में या बृजभूषण शरण सिंह के बारे में या और भी बहुत सारे अलग अलग लोगों के बारे में, जहां पे the Indian Express के हिसाब से ढाई हजार से ऊपर land registries को देखा गया 25 गांव में, और किस तरीके से इन सारे जो जमीन का खरीद फरोख्त है वो गवर्नमेंट के सीनियर ऑफिशियल्स के नाम पे निकला, पॉलिटिशियंस के नाम पे निकला और उनके रिलेटिव्स के नाम पे निकला। नॉर्मली क्या होता है कि हमारे बुरे हाल के लिए हम कभी-कभी ब्रिटिशर्स को जिम्मेदार ठहराते हैं, उसके पहले जो मुगल्स थे उनको जिम्मेदार ठहराते हैं, और इतिहास के कुछ सेलेक्टेड पन्नों को हम पलटते हैं जहां पे हम ये बताते हैं कि किस तरीके से हमारे साथ अन्याय हुआ। लेकिन कहीं ना कहीं उस बीच हम ये भूल जाते हैं कि किस तरीके से बनता हुआ ब्रिज टूट जाता है या कंस्ट्रक्शन होता है तो वहां पे लोगों को उनका सही मुआवजा नहीं मिलता है, और किस तरीके से जब सुप्रीम कोर्ट ये फैसला कर देते हैं कि वहां पे मंदिर ही बनेगा तो वो जो पूरा एरिया है वो एक कंप्लीट तरीके से प्राइम लोकेशन बन जाता है real estate का। बहुत ही साफ और स्पष्ट शब्दों में the Indian Express के द्वारा ये लिखा गया है कि ऑलमोस्ट सभी पॉलिटिकल पार्टीज का इसमें इन्वॉल्वमेंट है, यानी कि जमीन के खरीदने में, और जो हाई रैंकिंग Govt. Officials है उनका भी है। फॉर एग्जाम्पल में अगर आप देखना चाहें तो अरुणाचल प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका बेटा वो कुछ 3.99 हेक्टेयर्स जमीन खरीदते हैं तीन करोड़ बहत्तर लाख में सितंबर 2022 से लेकर सितंबर 2023 तक। और ये जो जमीन खरीदा जाता है ये मंदिर के 8 किलोमीटर के रेंज में ही खरीदा जाता है, जहां पे, अ, अप्रैल 25 2023 को इस को जमीन का कुछ हिस्सा बेचा जाता है 98 लाख में। तो कहने का मतलब है कि आप समझिए कि जिनके पास पावर है तो उनके पास फिर पोजीशन है, पोजीशन है तो उनके पास फिर पैसे हैं। तो कहने का मतलब है कि जिसके पास पहले से ही पावर है, पोजीशन है, उनके पास ही दोबारा से पैसे आ रहे हैं। इसी बीच जो एक आम जनता है उनके पास रोजगार नहीं है, गवर्नमेंट के सर्विसेज टाइम पे नहीं निकलते हैं, जो एग्जाम होते हैं उसके क्वेश्चन पेपर लीक हो जाते हैं। वैसे अगर आप दूसरा एग्जाम्पल देखना चाहें तो बृजभूषण शरण सिंह जी के जो बेटे हैं करण भूषण सिंह, उनकी एक कंपनी है नंदिनी इंफ्रास्ट्रक्चर नाम पे, जो कि Gonda में एक जमीन खरीदते हैं 0.97 हेक्टेयर्स का, जो कि फिर से मंदिर प्रेमाइसिस के 8 किलोमीटर के रेंज में ही होता है, January 2023 में 1 करोड़ 15 लाख में। अगर आप इस मैप को अच्छे से देखेंगे या आप इस वीडियो को पॉज करके देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से मंदिर के आसपास के जमीन को खरीदा गया है और जो खरीदने वाले हैं वो कितने पावरफुल हैं। और ये जो सारा हिसाब किताब हुआ है ये तब हुआ है जब सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये फैसला कर दिया गया था कि वहां पे मंदिर बनेगा। अगर आप और भी एग्जाम्पल देखना चाहें तो यूपीएसटीएफ के चीफ अमिताभ यश, इनके बारे में कहा जाता है कि ये योगी के काफी करीब में है। इनकी माताजी जमीन खरीदती है 9.955 हेक्टेयर्स का, जो कि एक एग्रीकल्चरल जमीन होता है। एग्रीकल्चरल जमीन खरीदना इतना आसान नहीं होता है, उसमें बहुत सारे कानूनी दांव-पेच होते हैं, जो कि 8 से लेकर 13 किलोमीटर मंदिर के आसपास के एरिया में खरीदा जाता है फरवरी 2022 से लेकर फरवरी 2024 तक, जिसका कीमत कुछ बताया जाता है 4 करोड़ 4 लाख, और उसमें से कुछ हिस्सा को बेचा जाता है। जब the Indian Express contact करने की कोशिश करते हैं अमिताभ यश से तो उनका किसी भी तरीके से कोई कमेंट नहीं आता है। मोर और लेस अगर आप इस पूरे आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि किस तरीके से कंस्ट्रक्शन किया गया है और जो सारे कंस्ट्रक्शन है वो ठीक 15 से लेकर 20 किलोमीटर एरिया के अंदर ही किया गया है। चाहे वो सर्विंग ऑफिसर्स हो, चाहे वो रिटायर्ड ऑफिसर्स हो, सभी का इस पूरे ज़मीन को खरीदने का जो पूरा प्रोसेस है उनमें उनका काफ़ी अच्छा एक रोल है। तो कहने का मतलब है कि जब हम ये अफसोस करते हैं कि ब्रिटिशर्स ने हमें लूटा, या जब हम ये अफसोस करते हैं कि कोई बाहर से आक्रमणकारी आया और वो भारत को लूटा, तो जो समझने वाली बात है वो ये है कि अगर कोई एक आक्रमणकारी है तो हमें उनसे उम्मीद है कि वो इस देश को तबाह करेंगे, बर्बाद करेंगे। लेकिन जिस तरीके से आज के डेट में डेमोक्रेसी के नाम पे आप और हम वोट करते हैं और चुनाव के टाइम आप और हम आपस में लड़ जाते हैं और जो सबसे बड़ा बेनिफिशियरी होता है वो तकरीबन सभी पॉलिटिशियंस होते हैं और आप और हम पूरे ज़िंदगी भर टैक्स पे करते रह जाते हैं और जो हमारा बेसिक डिमांड है वो पूरा नहीं होता है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस the Indian Express का आर्टिकल को जाके पढ़ें और जाके समझें और अपने आप से सवाल पूछें, किसी और से नहीं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.